नंबर सिक्सटीन, मतलब लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन दिया है एक छात्रावास में साठ प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी का, चालीस प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी का और बीस प्रतिशत विद्यार्थी दोनों अखबार पढ़ता है सौ परसेंट में से। ठीक है, अब यहाँ जो क्वेश्चन लिखा है इसको डायरेक्ट लिख देना है, मैं तो इसको थोड़ा शॉर्टकट बता रहा हूँ। क्वेश्चन डायरेक्ट लिख देना है और फिर नीचे का क्वेश्चन पढ़कर सॉल्व करना है। इंग्लिश में लिखा है, in a hostel sixty percent of student read Hindi newspaper, forty percent student read English newspaper and twenty percent new read both Hindi and English, दोनों अखबार पढ़ते हैं। तो हम अगर इंग्लिश की बात करें तो अंग्रेजी अखबार पढ़ने वाले विद्यार्थी, reading student reading English newspaper, और एच हो जाएगा हिंदी अखबार पढ़ने वाले विद्यार्थी, स्टूडेंट्स रीडिंग हिंदी न्यूज़पेपर। अब देखो, और इसके लिए ई के लिए एन ऑफ ई दिया हुआ है, एन ऑफ ई नहीं बोल सकते, यहाँ पर परसेंटेज बोल सकते हैं। अपन probability निकाल लेते हैं डायरेक्ट, ठीक है। एच का परसेंटेज दिया, हम डायरेक्ट probability निकाल लेते हैं। ई और एच दोनों का probability दिया। एक छात्रावास में साठ प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी, चालीस प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी और बीस प्रतिशत दोनों अखबार पढ़ते हैं। तो जब चालीस साठ प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी होगा तो उस, उसका परसेंटेज आएगा, हिंदी पढ़ने वालों का परसेंटेज सात परसेंट, किस, किस में से, सौ में से। तो probability क्या आएगी, अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, फेवर वाले आउटकम अपॉन टोटल आउटकम। तो हम क्या लिखेंगे, सिक्सटी परसेंट बाय हंड्रेड परसेंट, ठीक है, सिक्सटी परसेंट बाय हंड्रेड परसेंट। तो ये जीरो से जीरो, टू से थ्री टाइम, टू से फाइव टाइम। तो इसकी प्रायिकता कितनी होगी, हिंदी अखबार पढ़ने वाले बच्चों की प्रायिकता वो परिमेय संख्या होती है, रैशनल नंबर होता है probability. इंग्लिश कितने परसेंट लोग पढ़ते हैं, कितने परसेंट विद्यार्थी पढ़ते हैं इंग्लिश, इंग्लिश न्यूज़पेपर, चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत अंग्रेजी, तो चालीस प्रतिशत अंग्रेजी वाला पढ़ता है, तो चालीस प्रतिशत लिख रहा हूँ, probability आएगी अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, डायरेक्ट लिख सकते हो चालीस बटे सौ, ये कितना आएगा, जीरो से दो से दो बार, दो से पांच बार, ये आ गया हमारे पास दो बटे पांच। और आगे बोल रहा है कि कितना बचा वाला बीस परसेंट दोनों अखबार पढ़ते हैं। अब दोनों का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन, तो डायरेक्ट निकाल लो probability of E intersection H, दोनों अखबार पढ़ने वाले विद्यार्थियों का, का प्रतिशत, दोनों अखबार हिंदी भी और अंग्रेजी में बीस प्रतिशत है, तो यह हो जाएगा हमारा बीस प्रतिशत।
तो बीस बट्टे सौ हो जाएगा, एक बट्टे पांच, ठीक, इसमें कोई डाउट है क्या? एक बट्टे पांच, वन अपॉन फाइव। क्वेश्चन ये है थर्टीन पॉइंट टू क्वेश्चन सिक्सटीन, मतलब लास्ट क्वेश्चन, बात के दो ऑब्जेक्टिव है। एक छात्रावास में साठ प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी, हिंदी अखबार पढ़ने वाले विद्यार्थियों की संख्या साठ प्रतिशत, गलत लिख दिया क्या? हाँ नीचे साठ प्रतिशत हिंदी, इंग्लिश वाले चालीस प्रतिशत, तो probability निकाली, प्रायिकता निकाली डायरेक्ट। और दोनों हिंदी और इंग्लिश पढ़ने वालों का प्रतिशत कितना है? बीस प्रतिशत। तो हिंदी इंग्लिश पढ़ने वालों का प्रतिशत बीस प्रतिशत, उसकी प्रायिकता निकालेंगे तो बीस बटे सौ, मतलब क्या आ जाएगा एक बटे पांच। अब नीचे तीन क्वेश्चन दिए, नीचे वाले क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझना क्या बोल रहा है। पहला क्वेश्चन इंग्लिश में थोड़ा अलग बोल रहा है, इंग्लिश में थोड़ा गलत दिया हुआ आई थिंक, और हिंदी में जो दिया है उसके हिसाब से हम करेंगे। चलो इसमें भी ठीक दिया है, ऊपर के क्वेश्चन में दिए दिए सही दिए, इंग्लिश में भी। प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अब प्रायिकता निकालना है हमको, समझना क्या बोल रहा है, उसकी प्रायिकता को लिखेंगे कैसे। प्रायिकता ज्ञात करना है कि वह ना तो हिंदी और, और का मतलब क्या होता है, और मतलब एंड, और और एंड का मतलब क्या होता है, और और एंड का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन। ये याद रखना, वर्ड पे क्वेश्चन सॉल्व करना है। सुनो फिर से, पहली प्रायिकता निकालना है, डायरेक्ट करेंगे अपन, है ना, ज्यादा थ्योरी नहीं लिखना है, डायरेक्ट हो जाएगा तो भी चलेगा। प्रायिकता ज्ञात कीजिए, वह ना तो हिंदी और ना ही अंग्रेजी का अखबार पढ़ता है, ना हिंदी ना अंग्रेजी। इंग्लिश में लिखा है find the probability that she reads neither Hindi nor English newspaper, neither Hindi nor English newspaper, ना ही हिंदी ना ही इंग्लिश। तो probability किसकी फाइंड करना है, ना ही हिंदी और बोला है और ना ही इंग्लिश, मतलब H naught intersection E naught, इसका हमको इंटरसेक्शन, ये probability फाइंड करना है। ना ही हिंदी का अखबार पढ़ता है और ना ही इंग्लिश का, दोनों में को-, कोई डाउट नहीं। और इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम probability of E union B पूरे का not, sorry H union, H union E पूरे का नॉट। ना हिंदी और ना इंग्लिश दोनों का इंटरसेक्शन नहीं, यूनियन, यूनियन का नॉट। और यूनियन के नॉट को क्या लिख सकते हैं हम, यूनियन के नॉट को वन माइनस, वन माइनस, अच्छा अभी तो डायरेक्ट लिख दे रहा हूं, probability of, probability of H union E, क्योंकि हमको पता है किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता प्लस उसी घटना के घटित ना होने की प्रायिकता का योग कितना होता है, एक। Sum probability of occurring event plus probability of does not occurring event equal कितना होता है, वन। किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता प्लस किसी घटना के घटित ना होने की प्रायिकता का योग एक। अब इसका फॉर्मूला है हमारे पास, गणितीय formula, probability of A union B equal probability of A plus probability of B minus probability of A intersection of B. तो जब हमको इसकी वैल्यू फाइंड करना है तो ये ब्रैकेट लगा दो, ए यूनियन ई के लिए, एच यूनियन ई के लिए क्या जाएगा, probability of H plus probability of E minus probability of H intersection E. और सारी वैल्यूज है हमारे पास, वन माइनस ब्रैकेट में पी ऑफ एच की वैल्यू, पी ऑफ एच की value three by five probability of E की value two by five minus H intersection E, H intersection E, E intersection H कितना one by five, one minus तीनों का एलसीएम कितना है five, three plus two minus one, one minus तीन दो पाँच में से एक गया चार बटे पाँच, दोनों का एलसीएम कितना पाँच माइनस चार, cross multiply one by five, तो पहले का आंसर कितना आया one by five. Second, second, second भी डायरेक्ट कर रहा हूं, सुनना कैसे करना है ये देखना है। यदि वह हिंदी का अखबार पढ़ता है, एक चीज क्लियर है क्या, कि वह हिंदी का अखबार पढ़ता है, ये हमारा, ये हमारी थ्योरम है, कौन सी वाली थ्योरम है, 13.1 वाली, ठीक है, Conditional probability, सप्रतिबंध प्रायिकता का टॉपिक है ये वाला। यदि वह हिंदी का अखबार पढ़ता है, पढ़ती है, तो उसके अंग्रेजी के अखबार भी पढ़ने वाली होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अब जब फॉर्मूला बनाएंगे तो वो क्या बोल रहा है कि वो जो लड़की है वो हिंदी का अखबार पढ़ती है, मतलब जो पता है वो कहाँ लिखेंगे, नीचे। और वो बोल रहा है कि बताओ उसका इंग्लिश का अखबार पढ़ने की क्या प्रायिकता है, तो ऊपर क्या लिखेंगे, एच। इंग्लिश में सुनो, इंग्लिश में बोल रहा है if she reads Hindi newspaper, if she reads Hindi newspaper, तो एक चीज तो पता है कि probability किसकी पता है हमको, हिंदी पढ़ने के वाले की probability पता है, तो इसकी क्या प्रायिकता होगी, find the probability that she reads English newspaper, तो बताइए कि उसकी क्या प्रायिकता है कि वो इंग्लिश का न्यूज़पेपर भी पढ़ेगी। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, probability of E intersection H by probability of H equal, बताओ probability ई इंटरसेक्शन एच कितना, ई इंटरसेक्शन एच कितना है probability का, one by five by probability of H कितना है हमारे पास, three by five, one by five into five by three, five से फाइव कैंसिल, कितना बच गया one by three. Third, third देखो, थर्ड, थर्ड बोल रहा है यदि वह अंग्रेजी का अखबार पढ़ती है, अभी क्या बोल रहा है, यदि वह अंग्रेजी का अखबार पढ़ती है तो उसके हिंदी का अखबार भी पढ़ने होने की क्या प्रायिकता होगी। इंग्लिश में लिखा है if she reads English newspaper find the probability that the reads English newspaper. अभी वो ऊपर बोल रहा था कि हिंदी का अखबार पढ़ने की प्रायिकता पता है, तो इंग्लिश का अगर पढ़ेगी उसकी क्या प्रायिकता है। अभी क्या बोल रहा है थर्ड वाले में कि इंग्लिश का न्यूज़पेपर पढ़ती है इसकी प्रायिकता हमको पता है, तो इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ती है इसका प्रायिकता पता है, तो जब किसी चीज की प्रायिकता पता होती है वो कहाँ आता है, डिनोमिनेटर में। ऊपर क्या आएगा हमारे पास, हिंदी। फॉर्मूला में यहाँ पर भी हम क्या लगा देंगे, probability ऑफ ई, ऊपर हमारे पास probability of E intersection H, probability E intersection H कितना हमारे पास one by five by probability of E कितना है, probability ऑफ ई है टू बाई फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल, कितना जाएगा one by two probability of H by E. लिखे, बताए क्वेश्चन का आंसर चेक करो और बताओ, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, इसको तुम लोगों को थोड़ा समझना पड़ेगा। और ये तो हमारा पहला वाला Conditional probability का टॉपिक है।